हलो दोस्तों कैसे आप लोग मैं उमीद करता हूँ कि आप अच्छे होंगे और आपका पढ़ाई अच्छा चलना होगा चलिए आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मायत फोर डिये लिगा हम आपको पता होगा क्योंकि सिंप्लिफिकेशन अभी चलना है एक पाठ हम करा द साथारो आपके पास 15 केजी क्या है पांदर केजी क्या है स्वीड से ठीक है ऐस स्वीट से और ये और इंड़ बंश में कितना फ़ड़ा जा रहे है तो 250 क्लश रजा रहे तो कितना नंबर बंबेंख लगेगा ता आपका नंबर ओंफ बंप्स बॉक्स सीच कर दो कितना आप इसको कट किजेगा, तो पंदरशो गोगा, तो 60 हो जाएगा, तो यंसर नम्ब्र क्या लगेगा, बॉक्स लेगा, तो अपसन कोन हो जाएगा, तो समझगे बात, चले देखते आगे, आगे आपका कुश्च्चन है, 30 नमब्र, ठीक है, 30 नम्र कुश्चन देखे क्या कह कर रहा है थी इस नमर आपका question है का रहा है the cost of the six pain ठीक है आप पेन को यहां पे क्या कीजिए ले लिज़े क्या x ले लिज़े ठीक है तो six pain मतलब six six and three pencil और pencil और pencil को क्या लिज़े लिजे pencil को pencil को आप ले लिजे y तो plus में कितना three y is equal to कितना दिया हुआ है तो 84 आपको दिया हुआ है यह दिया है चलिए आगे क्या कर रहा है कि one third of the cost of the pain is equal to the cost of the pencil मतलब pain मतलब x y में कितना 3 is equal to परकूर में क्या य हुआ है यहस्ट है पेन का ठीक है समझगे बात यह पूछ रहा है तो चार terror पनका मतलब कितना 3y अगर x का value हम 3y डाल देंगे तो क्या हो जागा x का value क्योंकि यहां से हम x is equal to कितना 3y हो जागा x का value हम यहां पे डाल देते 3y तो क्या 18 y plus में कितना 3y is equal to कितना 84 हो जागा तो अब इसको हम यहां से कितना 18 तीने 20 हो गया तो y is equal to हमें कितना मिल जागा तो 4 ऩहाँ पे निकल गया समझ गया है क्योंकि 4 पेन और 5 पेन सिल का आपका यह किम्मत निकल गया चलिए देखते आगे आगे आपका 31 नमर कुछ है यह क्या कह रहा है पढ़िए कह रहा है कि the sum of the weight of the A and B मतलब A और B का भार दिया हुआ है A पलस में B का तो कितना दिया हुआ है तो यह दिया है भाया दोनों मिला करके 80 kg है half of the weight of the A is equal to मतलब half of the weight of A मतलब A by 2 is equal to कितना है तो 5 by 6 क्या तो B B इतना ही दिया find the weight of B तो B का weight निकालना है तो A का value क्या B के term में put कर देते हैं ठीक है तो हम इस्सों अगर cut करें तो कितना हो जागा A is equal to में 5 B by three यही ची हो जागा तो यहां पे डाल कितना निकाला तो 3 तो निकल काई इसको निकल गया समझ गया बात तो answer कून हो जागा answer आप का option number B हो जागा ठीक है चलिए देखते आगे, आगे आपका 32 नमर कुछन च्या कह रहा है पड़ी, 32 नमर कुछन कह रहा है और एक स्पोर्ट डे क्या हो रहा है कि सबी लोग को और कुछ भी बित्रन होता है तो उसको पंक्ती में खरा कड़ाया जाता है तो उस दिन क्या तो 16 पंक्ती बना अब यह कह रहा है कि 24 चिलियन को अगर एक पंक्ती में लगाया जाता कितना नमर अफ कलम बनेगा जैसे पहले 30-30 लोग को लगाया थे ठीक है एगो म इतने टोटल लोग थे तो उसको हम पहले कांट कर रहे थे थे 30 में में कितना 16 कियो में कितने लोग थे 30 job थे और इतना और अब अब कितना डालना थे 24 हो डालना थे तो बिस को 24 ह sommes 8 से aquilo 2 और 8 से 3 अब यह तो से tick Matt King कॉत और ठीक है चलिए देखते हैं आगे आगले आपका 33 नमर कोस्टर है क्या कहए पढ़ए पाइन एपंड़ कोस्ट पाइन एपल कोस्ट कितना है सात रुपया ऑफ इच एटक तो देखिए यहां पर दिया वह अब कहए इ podría आगे एक्स एक्सी होगा है तो मतलब यह खर्च जो टोटल 38 रुपया कर रहा है ठीक है फ्रूट्स पे तो नमबर ओफ पाइन एपल पर्चेट तो कितना नमबर ओफ पाइन एपल पर्चेट किया तो आपको यहाँ है वो डाटा इने डिकेट लिखा हुए तो बहुत लोग को लेगा है कि सार हम इसको कैसे निकाले कि हमें अप्सन डी तो नहीं दिख रहा बिल्कुल नहीं दिखे क्योंकि आपको यहाँ पर कोस्ट दिया गया इसी बास से आपको दिमाग लगा नहीं देखिए पाइन एपल का जो है सात रुपया कोस्ट दिया है ठीक है और गुने में माल लिजे पाइन एपल को हम पी से लिख लेते ठीक है पलस में कितना तो वाटर मेलन का पाँच रुपया कोस्ट दिया और इसको हम डवलू से लिख लेते हमें यहीं पर यह कितना और तीस दिया ग दो लेकिन जब चाइब तो लोट यहां से पाइनेपल खड़िते हैं चाड हो ता आपको कितना 28 रूपया पेग करना पड़ेगा ठीक है 28 हो 28 रूपय करना पड़ेगा और अगर दू गो आप यहां से क्या Watermelon खड़िते तो आपको 10 रूपय यह पेग करना पड़ेगा तो यह दोनों मिला के तो मतलब यही इसको खल बैठाना पड़ेगा आपको कितना लेने के बाद यह चीजे बंड़ा है तो यहाँ पर देखे 25 रुपया में आप कितना अगर 5 रुपया कर दो ही रीचराइश को समझ गई आपको क्या करना है तो एडिशन करना है देखिए इस टाइब के कुस्चनिक 64 में हमेशा आथा हो आता है तो आपको जैसे ही कुस्चन है तो सबसे से पहले बाद आपको नीचे बाला कल्कुलेशन की जै फिर इसको बहुत सारा ट्रीक ट्राइग होता है लेकिन हम आपको ट्रीक से बता देंगे ना तो होता क्या है न कोई ha special प्रू पे लगता है स्वपे नहीं लगता तो इसलिए आप concept से ही कर लिजे क्योंकि concept से भी करने में कितना लेगा 15 से 20 सेकेंड लेगा जैसे कि इसको देखे 3 और ये कितना हो गया 4 हो गया तो ठीक है 4 बटा 3 तब ये उलट जागा उपन में तो 1 पलस में आपको अगर हम इस पूरा को अगर दिखा रहा हूं ठीक है कितना 7 और 4 कितना तो ये 11 बटा में कितना हो गया ये भी तो ये 11 बटा में 7 ही हो गया तो आप देख रहे क्या आजाएगा आपको answer 1 आजाएगा समझ गया बात ये हो जाएगा चलिए देखते आगे आगे आप देखे ये फिर आपको ये calculation बला दे दिया कोई बात नहीं देखे इसका पहले सबसे पहले इसको कितना चार और ये कितना पांच पांच बटा में चार हो गया इसके मतलब क्या हो गया अगर आप इस पुड़ा को देखिएगा पांच बटा में आपको 4 दिया था ये उपर 4 चार चले खा 뉴스 नीचे पांच 3 दिया ते यह हं मुउनिस बटा में कितना पांच हो गया यहां तक कलकुलेशन हो गा आपका अब इसके साथ क्या हो जागी तो दो पलस में कितना तो 5 बटा में 19 हो जागा तो heut ती तो 43 बटा में 19 हो जाएगा समझ गया बात आपको नीचे वाला कल्कुलेशन हो गया अब उपर वाला को कीजिए देखें यह कितना है पांतिया पंदरा चार उनीस ते यह भी कितना आपको 2 पलस में 19 बटा में कितना दे दिया अनिकि 19 ते यह हो जागा और इसको उल्टा दी जागा ते कितना 5 बटा में यहाँ पर क्या हो जागा 19 हो जागा इसका कल्कुलेशन के ते यह भी कितना दे आपको और 30 और पलस में कितना 5 बटा में 19 ते यह भी कितना दे दिया 43 बटा में 19 दे आप दोनों देखें सेम ही आ गया same आगे है न और divide करना था तो क्या आजागा फिर से इसका answer कितना आजागा तो 1 आजागा अब देख लिजी option में कहाँ पर 1 है मैं दिखा देता हूँ देखें तो option में c number option में 1 है तो यह हो जाएगा आपका answer calculation आपको करते ही चलना है मैं क्यूं बता रहा हूँ करते चलना है क्योंकि अभी तो आपको सब कुछ असान लगा है कि आड़े सर बना ही रहे हम सिर्फ देख रहे नहीं अगर जब तक आप calculation नहीं करते हैं तब तक आप माल लिजी कि अपने आपको आप धोखा दे रहे इतना मैं बता रहा हूँ आपको क्योंकि अभी तो आपको सब कुछ असान लग रहा जब अपको कीजिये गा नहीं तब तक असाने लए क्योंकि आप किसी को पहार पे भी चशणते देखते हैं आप देखते कि ठकड़ा है ता सुते की हम रहते तो चषण जाते लेकिन आप चोड़के देखिएगा न तभी पता चलेगी कितना इफ़र्ट लगता है चरने में तो यही बात है जब तक आप इसको बनाईएगा न तब तक आप खाली देखने से आपका कोई फैदा नहींगा एकजाम में अगर आप दो सकेंड भी बचा लेते न तो वही आपको सेलेक्शन दिलाएगा मैं बता रहा हूँ न कि अगर एको सीट पे अगर मान लिजे ऐसा कि एको सीट पे अगर 500 बच्चा है न तो इसमें आप ऐसा समझ के चलिए कि इसमें से न तीन सो बच्चा जो होगा न उत्यारी कर रहा होगा अच्छे से जिसमें से 100 बच्चा जो होगा वो खूब मेहनत कर रहा होगा और इसमें से 50 बच्चा को जो रिजल्ट होगा वो बिल्कूल किसी का एक नमर से आधा नमर से दो नमर से रहेगा ये कैसे रहा जाते हैं क्योंकि एक्जाम में टाइम नहीं बचा पाते हैं बहुत मैनेज नहीं क कर पाते हैं क्यों कि थोड़ा सा प्रेक्ट्रीस कम अढाता इसकी वैड्यस मैं क्या बोला हूँ मैं मैंस खतman करा हूं tort सब अब करा कर जाएं अप् monstr अधूरा म्त सोचिए कि tipping सही पढ़ा रहा हूं आप जो बिन यह content देता हूं ना बहुत specific दे रहा हूं क्योंकि आपको एक बात दिमाग में याद रखना है कि अगर आपको छत पेचर ना है ना तो किस से जाईए से जाईए आप एरोपलेन ले लिजेगा ना तो कभी न जा पाईएगा अगर आप एक एक competitor है ना तो हमें साब 90% से लेबस को त्याड़ी किजेए 100% करने के चक्कर में रहिएगा ना 100 कर पाईएगा ना 50 कर पाईएगा किमकि आप अगर 90% सही से त्याड़ी कर लेते हैं तो आपका selection done है भाई done है ठीक है तो छत पर चरने के लिए क्या जरूरत है और रिविजन कर के जाता है और मैथ ऐसा चीज़ है आप जितना रिविजन कर लिए उतना कम है आपके लिए समझ रहे है ना 24 नमर दे कर जा रहा बहुत लोग को लग रहा है ना कि हम CRM ये इस बार PhD कर ये कर चोड़ेंगे ठीक है जैसा चाहे जो हो जा कर लिए भया CRM ये समझ गया ना बात तो इस बात को फोकस किजिए PhD करने से 10 नमर 12 नमर वाले सब्जेक्ट में आपको कुछ नहीं होने बला है आप लोग का गलत फेमी है कि आपको लगता है कि सिर्फ और सिर्फ हम क्या पढ़े क्या नहीं पढ़े क्योंकि जो चीज़े मैं देता हूं बहुत लोग को अच्छा लगता बहुत लोग को अच्छा नभी लगता है तो लेकिन फोकस किजिए चीज़े भी तब आपका सेलेक्शन ड़न होगा ठीक है चलिए बिसेस आपका टाइम खराब नहीं करेंगे हम एक दिन आपको वीडियो बना के सब कुछ बताएंगे कि आपको क् चलिए दीचें आगे तो आपका अपसँन मैवा सी लीग चलिए चलिए दिख ते आगे आगे आपका कुछचन आगे आपका ये 36 नमर कोशन है देखिए 36 नमर कोशन आपको क्या कह रहा 36 नमर कोशन आपको equation दे रहा दोनों equation को आप solve किजिए आपका answer आजागा ठीक है करें which one of the following value x and y satisfied the equation देखिए ते xy का value निकाल लेज़े क्या दिया हो को 3x plus में कितना y 19 दिया हो और x- y is equal to 9 दिया हो है तो यहाँ पर देखिए अगर add किजएगा त आपको कितना 4x is equal to me कितना मिल गया तो आपको यहाँ पर 28 मिल गया एक टीकिच जिकर तो更 कितना ही सेबर यहाँ देखिए minus y is equal to 9 minus 7 तो मतलब y is equal to minus 2 आगया समझ गया बात y is equal to minus 2 आगया तो देखिए हाँ पर x is equal to minus 2 तो 7 minus 2 तो option C हो जाएगा समझ गया बात चलिए देखते आगे आगे आपका 37 नमर question है 37 नमर question क्या करा आपड़ी करा a plus में b आपको दिया हुए कितना a plus और next time 3 a plus में कितना तो 2 b 2 b दिया हुए कितना दिया है तो 20 तो छिक है आप इसको देखे इसको काalkulation कर लिए क्यों कि आपको निकालना क्या 3 a Plus में लिए तो आपको यह तो करना भी पड़ेगा तो यहाँ देखे इसमें 2 से गुना कर लिए पर बहुत है इसको घटा लिए जब इसको दाई जिरू हो जागा खींग है यहां पर क्या है ता-गई आगे तो-टो-टो-टो-टो-टो-टो-टो-टो-टो-これで 10 खो तो इसको जाGT is हो जागा समझ गया बात ना चलिए देखते आगे ठीक है चलिए चलिए आगे देखे आपका कौन सा नमर कुछन है तो आपका आगे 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 और तीस नमर और तीस नमर हाँ ठीक है और तीस नमर कुछन देखे और तीस नमर कुछन क्या कर रहा है कि आपको कितना तो 2x plus में y दिया हुए ठीक है, एक और और एक और एक्पेशन यह दिया है आपके पूछा है कितना 4x plus में 3 y plus में z पूछा है तब पहले आपा तो पहले तिनों equation को लीक सलेकर यह हो जाएगा, देख़िए 2x plus में कितना y, is equal to में कितना तो 17 यहीं दिया हुआ है आगे देखें क्या दिया है y प्लस में कितना तो 2z यहीं दिया हुआ 2z इसकल्ट में कितना तो 15 दिया हुआ है तीसरा एक्वेशन क्या दिया है तो x प्लस में कितना तो y ठीक है इसकल्ट में कितना दिया हुआ है तो 9 दिया हुआ है अब देखें य एक यह माल लिजे, दो यह माल लिजे, तो एक तीन को आप स्वल्व कर लिजे, जब एक तीन को स्वल्व किजेगा न, तो यहाँ पर हम तीसरा पहला नमर लिख लेते, क्या टू एक स्वल्व में कितना हुआ है, इस कल टू में कितना है, तो सतरा, अभी दोनों को स्वल्व कि तो y is equal to कितना आ गया तो 1 आ गया ठीक है अब x is equal to 8 आ गया तो आप यहाँ पर पूट कितना चाओदा तो z is equal to कितना आ जाएगा साथ आ जाएगा समझ गया बात अब देखिए आपको पूट यहाँ पर करना है तो यहाँ पर क्या क्या भैलू है आपके पास तो x में आपको 4 से गुना करना है तो कितना हो जाएगा 32 हो जाएगा पलस में क्या हो जाएगा तो आपके पास और क्या 3 y है तो y के भैलू 1 है तो आपको यहाँ पर 3 हो जाएगा पलस में कितना तो जेड डिरेक्ट जेड पूट करना है तो कितना साथ तो 10 हो गया और यह कितना 32 तो 32 और 10 कितना हो गया 42 हो गया तो आपका option कौन हो जाएगा option 10 हो जाएगा समझ गया बात चलिए देखते आगे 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 आपका कौन नमर question है तो आगे आपका है 49 नमर अब देखिए यहाँ पे हम पहले इसको calculation करने से पहले हम आपको थोड़ा सा पहले बता देते उसको अब ध्यान से सुन लिजे ताकि उसको सुने रहेगा तो आपको benefit होगा देखिए हमापको पहले 그 example छोटा से बताते है उसको ध्यान से सुने देखिए हम मान लजीए कि 9 यहां पर मान लेते और क्या मान लेते तो 8 बता में 9 so कि 9 मान ल. इसको देखिए अगर इसको हम बोलत आपकी 89 लिखते ते यही लिखते न अब मैं बोलू कि आप यह साथ छोटा था तो कल्कुलेशन कर रहे लेकिन बढ़ा रहेगा तक ऐसे किज़ेगा तो सीधे सीधे क्या करना है बढ़ा रहे तो यह जितना 9 है ना यह लास्ट में मल्टी देखिए यह टर्म और यह टर्म हमे कितना 9 यहां कितना 9 डाल लेगा रहे है तो यहां पर यहां पर ले लीजए तो यहां पर 5 बटा में कितना ले लीजए तो 9 यहां फिर से 9 ले ताब देखिए आपको क्या करना है इस 9 के बदले क्या तो 9 और इस 9 के बदले कितना तो 0 और different कितना का है तो different 4 का है तो यहाँ पर 4 कर जीए तो कितना आगे आपको 80 6 आगे आप इसको solution भी करिएगा तो same ची जाना है समझ गया बाद तो अब उसी तरह से हम इस पर apply करेंगे चीज़े चलिए देखते हैं देखे यहाँ पर क्या है तो 3 गो 9 यहाँ और 3 गो 9 है तो हम क्या बोले इसके बदले जितना है वही ले लेंगे तो 3 गो 9 है तो 3 गो 9 ले लिए ठीक है अब इसके बदले क्या लेना है तो 0 क्या गो 9 है तो 3 गो 0 ले ले लिए बाद समझ गया अब इस दोनों में different दीजे कितना का ह 4 खटा दिए समझ कि आप तो देखिए अंसर कितना दिर में आ जागा तो यहां कितना नाइन हो जागा समझी बाद यहां इसका जितना डिफ्रेन्ट है ना क्युंकि देखते यहां भी अगर नौ होड यहां नौ है तो आप डायरेक्ट इस में से घटाईए जीरो में से आपको घटा करके यह जो डिफिरेंट जो आ रहा है उनिट प्लेस पर वही होगा तो आप दस में से चार को घटाईएगा इस डिफिरेंट को तो आपको क्या अच्छे दिखेगा जो एक यहां तक जा रहा है तो आप इसके लिए क्या होता है एक छोटा सा फर्मूला क्या होता है कि one by difference one by क्या आपको लिखना है difference ठीक है और bracket में क्या one by क्या तो first term first term इसको आप लिख लिजे copy में minus one by में क्या तो last term last term समझ गया बात तो देखे first term आपको क्या है तो यही है न one जो by में है ठीक हम जब यहाँ one by कर दिये हैं तो आपको यह लेना है सिर्फ one by first term मतलब क्या है तो यह one और last term क्या है तो n plus में one यही दिख रहा है न आपको और different मतलब क्या है यह दोनों के बीच में जितना different है यह दोनों के बीच में जितना different है कितना का different है one का है न तो यह देखे आपको n बटा में n प्लस में 1 तो option कौम सा हो जागा आपका option C हो जागा समझ गया बात तो यह important question था इसको आप देख लिए चलिए देखते आगे आगे देखिए आगे जो आपका question दिया है ना इस हमें calculation है लेकिन आपको calculation करते रहेगा तो बड़ा आसान रहेगा देखिए य श्री बड़ा में बड़ा ब्रेकेट ले तो इसका काम हम बाद में करेंगे समझ के बाद तो यह कीस मिल गया उसके बाद हमें यहाँ पर क्या मिल ला चार भागा में जाकर चार देखेंगे तो कितना दो बटा में हमें 5 मिल गया और गुने में कितना मिल गया तो 95 बटा में 8 मिल गया समझ गया बाद ठीक है अब यहां पे देखें order फबाङ का लेते अब यह पचीस उपर में दिख रहे है यह कट गया ठीक है अब चार यह दिख रहे है ठीक तो यह कितना हो जाएगा तो यह पूरा कितना बचा आपको तो 10.5 बचा समझ गया बाद लेकिन यहाँ पे दीखे माइनस लगा हुआ है तो यह पूरे का पूरे कितना माइनस में आ गया अब देखे यहाँ पर इसको अगर सॉलूइसन करें गया तो कि तना तो तीन पवैंट पांच तो यह कितना हो जागा तो माइनस में 7 हो जागा कि आगे देखिए पहले बात क्या हैहाँ है यहां पैघेले कांदर का मेद्धार करें दो Kayd चले आगे हमाइब कीतना कांदर करेंगे कीतना चाहँ है उसके बाद गुना कर लेंगे औरoda सुरुखे वाइद वक्रावं 2 बटा में 3, 2 बटा में 3 क्योंकि यह उलट जागा, समझ गये ना बात, चलिए आगे देखिए, पलस में आपके साथ क्या है, तो आपके साथ पलस में है ये, पांदुना 10 माइनस में 2, तो कितना हो जागा, 8 बटा में 5, 8 बटा में आपको क्या दे रहा है, पांच दे रहा है और गुने में कितना तो 3 बटा में 2 और पलस में कितना तो 2 बटा में 3 यही चीज़ दे रहा है चलिए अब इसका थोरा सा गल्पू लेसन देख लिए इससे ही कट जागा ठीक है तो यह कितना बच गया आपके पास इससे यह भी कट जागा तीने बटा था न यहाँ पे देख पार ऱिटीए घडर बार बटा में कितना पाँंच पलस में कितना तो यह देखें दो बटा में 3 गुग वह सभर किले यह जा क्ट लेगा-दो गुणे में-पाँंच यही समझिव एक। साथ और बार अच्छा कितना बहत्तर पलस में कितना हो जागा तीन से तीन कट गया ता पांदूने कितना दस हो गया तो बेरासी और यह पंदरा देख लेए कितना हो जागा एक सो साथ हो जागा अब बटे में कितना तीस हो जागा तो आपका अपका यह हो जागा ठीक है चलि है आप यहां पर कल्कूलेशन चेक कर लिएगे आपको यह चीजर आ जाएगा ठीक है नीचे में 30 सारा नहीं में यहां पे चीजरा जाएगा चलिए देखते आप एक लि 속कै Einsatz कर लिए ठीक है रिख 5 इसके साथ आपको पूरा को गुना एक ही बार कर लेना है ठीक है एक ही बार हो जागा उसके बाद देख लिए यहाँ पर ब्रैकेट का काम पहले कर लिए उसके बाद यह तो चली हम लिखते चलते इसमें देखिए तो पहले आपको क्या चार मिल गया उसके बाद प्लस में कित चलिए थो ठीक है और दो प्लस में पांग तो साथ तो इक गुने कितना हो जाएगा समझ गहाब अब इसको जोड़िये जब इसको सो आप जोड़िये वीस इस्यpent प्लस में आपको निकल जाएगा तो जब इस ब्रैकेट के काम किजए कात आपको कितना मिलेगा 49 मिल जागा ठीक है पहला ब्रैकेट में आपको 49 मिल गया दूसरा ब्रैकेट में आपको 11 यहां मिल जागा 117 मिल गया 77 मिल गया समझ गया उसके बाद आगे देखिए माइनस में आपको कित समझ के बाद तक कितना हो गया आपके पास आठ और तीने कितना हो गया तो दस हो गया अब आपको इतना एक गल्डू कितना है तो बाड़ा एक से ठीक है तो एक सीच कल्डू कितना हो जागा एक सो आठ बटे में कितना बारा तो बारा नमा कितना होता है एक सो आठ होता है तो 6 बटा में कितना हो जागा 8 गुने में कितना फोल हो गया तो इसको आप डीडिट क्या लिख लिए तो यहां से देखे इसे में 3 मिल गया तो इसको देखे जब इसको भागा देजिए तो 3 मिलेगा और माइनस 3 तो मतलब इससे खतम हो गया ठीक है अब यहां पर देखे आठारा है और यह माइनस में 1 है और यह पुलस में हाप है मतलब आपको 7.5 दे दिया इसके मतलब कि आप 25 बटा आपको 2 मिल जाएगा अपसन में ठीक है तो देखे एक अहां पर है तो यह अपसन नमर C में 35 बटा 2 समझ के बाद तो अपसन C हो जाएगा आपका चलिए देखते आगे आगे आप 46 नमर कुश्चन है 46 नमर कुश्चन में क्या का रहा देखे आपको एका यहां पर वहलू दिया गया है एका वहलू आप पहले कल्कुलेट किजिए उसके बाद आप फिर B का किजिए उसके बाद फिर किस का तो C का किजिए उसके बाद आप से पूछा क्या है एक पलस में B म कितना आ जाएगा तो आपको यह कि Legisl पहले यहां से मिलगा ठीक है उसके बाद आपको कितना मिल गया तो बाई में कितना मिल जागा अच्छी और पलस में कितना मिल जागा तो आपको यहां पे क्या दिख रहा है कि जैसे कि इसका आप divide किजएगा 3 से कितना 7 हो जागा और यह 2 हो जागा मतलब 3.5 और 2 कितना हो जागा तो 5 पॉइंट आपको 5 क्या मिल गया यह मिल गया चलिए अब B का हम value देखते हैं जब B का calculate करेंगे तो यह हमारे पास तो कितना हो जागा तो यहाँ पे देखें B का अगर हम value के अगर बात करते हैं तो 3 बटा में कितना 6 गुने में 4 पॉलस में 2 और माइनस में कितना तो यह ओफ है तो यह गुना हो जागा तो माइनस में कितना 6 हो जागा समझ गया बात तो यहाँ पे देखेंगे जब इसको और 2 किजिएगा तो 2 ये और 2 ये 4 तो b का value आपको कितना आगया और minus 6 तो minus आपका 2 आगया समझ गया ऑद c का value देखे कहां पे दिया तो c का value आपको ये दिया हुआ है B का व춰iraot कर OC कर लिए, आपको यहां से 3 मिल जाँ ठीक है, उसके बाद 12 मिल जागा, और 12, 10 मिल गया, तो इसके मतलब क्या होगा? C का वोगए, आपको यहां से तो मिल जाँ रही है, उसके बाद आपको क्या मिल जाँ, यहां से 12, प्लस में 12, 12 मिल दीए, तो 13 हो जाएगा, समझगे बाद न, चलिए, अब इसके बाद आपको क्या पूछ रहा है, A plus में B minus 3, तो देखिए, minus 3 करना तो A plus में B कितना हो जाएगा, देखिए, A कितना है आपको, तो 5.5 और B कितना है, तो minus 2 है, तो इसके मतलब A plus B जो रहाएगा, तो कितना हो जाएगा, 3.5 और उसके बाद क्या है, आपको घटाना है कितना, तो 13, तो 13 आप इसमें से अगर घटाईएगा, तो आपको क्या मिल जाएगा, आपको मिल जागा यहाँ पर, कितना, देखिए, अगर 3 घटाते तो आपको 10 मिलता है, लेकिन सारे 3 घटा रहाएगा, इसके मतलब कि 9.5 आपको 5 मिले है, किसमें तो minus में, तो देख लिजे 9.5 का है, तो option नमर C, नहीं, option एक और चली minus में है, देखिए, 47 नमर question में आपको क्या पूछ रहा है, कि देखिए, simple आपको calculation करना, इसमें तो कुछ है ही नहीं, ठीक है, जोर घटाओ करना, इसको आप कर लिजे, आपका आराम से answer आदेगा, चली आगे देखते हैं, आगे देखिए, जैसे कि हम अभी आपको पीछे कराएं, उसी तरह से देखिए, ए का value यहां दिया हुआ है, ठीक है, फिर B का value दिया हुआ है, फिर आपको क्या पूछ आते, यह plus B, जैसा हम कराएं है, same as a ditto है, question कुछ नहीं change, चली फिर आगे देखते हैं, ठीक है, देखिए, अब आगे हम यह question आपको करके दिखा देते हैं, यहां पे off of भी लगा हुआ है, तो इसमें थोड़ा सा problem आपको हो सकता है, तो देखिए, यहां पे पहले हम उपर का calculation कर लेंग बटा में 10, ठीक है, तो यह कितना दे दिया आपको, देखिए यहां पे, तो यहां पे आप ले लिए, एक बटा में 4 है, और प्लस में कितना, 3 बटा में 10, तो आप यहां पे ले लिए, दो गुने में 5 गुने में कितना, 2, यही ची ले लिए, तो यहां पे कितना 5, प्लस म में कितना बच गया तो साथ बटा में आपको 20 हो गया यहां से आगया साथ बटा 20 आगया समझ गया बाद अब नीचे देखिए नीचे यहां पर थोड़ा कुश्चन कितना बच गुने कितना ने इसको कट किजेगा तो कितना इससे चार से गुना किजे इसमें तब 20 हो जागा और इसमें जब किजेगा आपको कितना तीन से गुना तो यह आपको कितना दिख रहा है 35 बटा में आपको 12 दिख रहा है अब आपको क्या करना था डिभाइड करना था तो कर दिखे देखे 7 बटा में कितना तो 20 और गुने में कितना हो जागा 12 बटा में आपको 35 हो जागा तब इसको कट किजेगा कितना से तो यह देखे आपको यह कितना से कट हो जाएगा चार से चार से कितना हो जाएगा पांच चार से पांच हो जाएगा यहां पर देखे थुरा चार कट गया है तो पाँक होगया और यह दस तो यहां पर आपको six मिल जाता है ना यहां पर देखिए यह आपको एक जच्छे मिलता है ना यहां पर अगर बीश है नो यहां पर त्इन दुना छे मिल जाता है तो पाँच कितना होता है इसको आप सही कर लिएगा ठीक है यहां पर यह 11 है ठीक है तो आपको क्या मिल गया है 30 बटा में कितना तो 35 पंचे कितना है 175 175 तो यह अपसन जहां भी होगा वह जाएगा तो अपसन इसका एक हो जाएगा कई कभी-कभी काल्कुलेशन थोरा करने मिस्ट ठीक है तो देखिए इसको अच्छे से आपका सोलूचन हो जाएगा आज का कंप्लीट देखिए यहां पे दिया होई क्या यहां पर भाग दिया यहां पर आप दियाा किसका काम करेंगे इसका यहीं पर धुरा कन साथा साय dedi क्षिजुं करोड़ेगा तो हमें पहले क्या कर मतलब भागा में कितना तो बास right उसके बाद क्या तो प्लस में Jose देखे रहा है आप मतलब एक बाटा में तीन पलस में एक बाटा में दो पलस में कुतना एक बड़ा में दो पलस में चार हे समझे बाद तो यह कितना काग 16 बटा में कितना तो 3 देदेगा तो अपसन कोन हो जागा अपसन B हो जागा ठीक है तो दोस्तों ये था आपका आज का लास्ट कुश्चन ठीक है तो ये मतलब सिंप्लिफिकेशन आपका खतम हो गया इसके बाद जो चेप्टर नेक से दे कि हम सब चेप्टर सिक्वियंस में इसलिए करा रहे हैं क्योंकि अगर पहले क्योंकि मैथ में जो चेप्टर भी दिया है आपको सब परना चाहिए क्यों कि यह 24 नमर क्याना है तो भी होगा आपके सेलिबस में वह हम आपको कल से फिर देना शुरू करेंगा ठीक है तो दोस्तों अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कीजेगा ठीक है क्योंकि आपका भी सपोर्ट का जरूरत है हमें ठीक है जैसे हम आपको पुरा सपोर्ट करते हैं तो हमें भी आप सपोर्ट कीजिए ठीक है तो थैंक्स पर बाचिंग ओके बाइज यहिंदु